परसनेलिटी डिसॉर्डर अविश्वास और शकिला व्यक्ति मत्व इसके बारे में आपसे आज बात्चीत करने वाला हूँ मेरा नामें डॉक्टर दीपाग केड़कर में अन्नों विकार सेख्ष्रोग संमोहन तथा वेसंगुति तक गयों महाराष्ट में अकुला में प्रैक्टिस करता हूँ शकीले लोग रहते हैंंका स्ववाज शकिला रहता है यसणे वा पागल निर्ए यह व्यक्ति मत्व आजए तो साथ उसके साथ country साथ में Bowl से चार हॉsentम फुल्फिल करता है बाकि वो काम धंदा करते हैं, डूटी पे जाएंगे, धंदा करेंगे, मगर उनका बार-बार वो शक करते रहते हैं, कुछ ना कुछ, बाकि वो पागलपन की कोई भी निशानी उनमें होंगी नहीं, तो इनके क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं हम देखेंगे, नमबर एक है, कि उ दिमानदार नहीं है, उनको ऐसा लगते रहता है, बार-बार, फिर वो कुछ भी बात शेर नहीं करते हैं लोगों से, उनको ऐसा लगता है कि मैं कुछ बात शेर कुरूँ में जिन्दगी की, तो लोग वो सब फैला देंगे दिरुदर, और उसमें से उसको नुक्सान होंग इसलिए वो सिक्रेट नहीं रहेंगे, सब फैला देंगे और उसका फायदा उनके खिलाप किया जाएंगा, मतलब उसका इस्तेमाल ठीक नहीं होगा, नमबर चार, जो भी कुछ लोग बोलते हैं उसका वो गलत रर्थ निकालेंगे, उनको लगता है कि यह कुछ तभी इनका इरादा है नो बराबर नहीं है, वो कुछ तभी टोच के बोल रहें, यह मतलब सार्कास्टिक कॉमेंट कर रहें, नमबर पाँच, यह लोग अपमान भूलते नहीं है, उनको थोड़ा भी कहीं इंसल्ट हो गया, थोड़ी भी कुछ कॉमेंट कर दिया, तो उनको लगता है क उनका करेक्टर खराब करें, उनके करेक्टर के ऊपर वो कुछ मतलब ऐसा उसके बारे में चर्चा करें, ऐसा उनको लगता है, और नमर साथ, उनको अपने स्पाॉस के खिलाप, पती या पतनी के खिलाप बार-बार शक आते रहता है कि इनका उस्त भी है, तो यह साथ जो लक्षन है, उसमें से चार लक्षन है, तो यह परनाइड परसनेलिटी डिसार्डर माना जाता है, अब यह यह कामधंदा करते रहता है, यह नुकरी करेंगा, बाकी लोगों से अच्छे भरता हो करेंगा, मगर यह हर दम शक करते रहें, ऐसा पिछे देखते रहेंगे वो, का सुनतर हो नहीं लगता है क्या कुछ भीfly हो रहा है और वो कोया का रहें है, जो नहीं कर रहा है, क्या में लोगों के पुर विश्वास कर सकता हों कि अजह ऑर लहैंग record कहता है, मतलbus पर इस पर रहते नहीं, इनकी treatment और में ऐसाइको थापन हैं। कि psychotherapy करना cognitive theater therapy film in fact व बेम माधद्यम से उनका उनको सकता है सम्मोन उपचर से ंका लग्य होता है यह जह परसनलेटी है यह परसनलेटी आप्राक्विमेटली 14 15 साल के बाद में पाई जाती है और यह फिर उसका जो अंदिम है, वो एक तो पैरनेट स्किजोफिने में चला जा सकता है या वो ऐसी रह सकता है, अपना जीवन काटे रहता है, खुद को भी तकलीब लोगों को भी तकलीब दिते रहता है, तो इसका इलाज जरू हो जाएंगा, इसको ट्रीटमेंट की जरूत है, और मेंली साइकोधरेपी दवाए कुछ काम में आती नहीं है ये वीडियो जाएंगा लोगों को फैला होता कि ऐसे बहुत सारे लोग अपने समाज में हैं मालूम रहते नहीं हैं, ऐसा लगता भी नहीं की पेशेंट है, मगर बाकी लोगों को बहुत तकली बुन्की होते रहती है तो ये वीडियो जो लोगों शेर करो, सब्सक्राइब करो लाइक करो, हमारा जो मिशन है, वो है सबकी लिए मानसिक स्वास्ट इवेशन मुक्त भारत, इसमें आपका भियार लग जाएगा हमको लोग online counselling भी करते रहते हैं हमारे यहाँ लोग आके ते, मतलब तपास की हिलाज करते हैं, online counselling करते हैं और लोग अच्चो हो जाते हैं आप यह वीडियो लोगों को फैलाएंगे लोगों जानकारी होंगे, और लोगों अपना जीवन अच्ची तरह से जी सकेंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू वेरे मुद्ट जीवन झालएंगे